नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका India News Sports में। मैं हूं मयंक और आपको बता दूं कि australiancricketteam को एक बड़ा झटका लगा है यहां पर। pat cummins Australian team के कप्तान को कलाई की चोट लगी है और सेलेक्टर जॉर्ज बेली ने इस बात की पुष्टि की है और उन्होंने कहा है कि उन्हें अभी रिहैब पर जाना पड़ेगा छह हफ्ते के लिए और हो सकता है कि वो साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में तो उनका नाम ऐसे भी नहीं है और भारत के खिलाफ जो odi सीरीज है वहां पर भी pat cummins शायद नहीं दिखेंगे खेलते हुए। और आसार ये लगाए जा रहे हैं कि वर्ल्ड कप तक बिल्कुल फिट हो जाएंगे और वर्ल्ड कप में खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन अगर ये चोट ज्यादा गंभीर होती है तो क्या पता वर्ल्ड कप में भी कहीं कुछ अनहोनी ना हो जाए, क्योंकि बहुत ही बड़ा झटका होगा ये ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए अगर pat cummins वर्ल्ड कप में नहीं पार्टिसिपेट कर पाते हैं चोट के कारण तो। लेकिन अभी के लिए ऐसे आसार नहीं लगाए जा रहे हैं। अभी के लिए यही कयास है कि pat cummins जो है वो वर्ल्ड कप तक फिट हो जाएंगे और अभी के लिए उन्हें छह हफ्ते या कुछ और उससे बढ़ भी सकता है ये समय, लेकिन अभी के लिए छह हफ्ते के लिए उन्हें रिहैब करना होगा जो कि बहुत जरूरी है। उन्हें कलाई में चोट लगी थी एशेज में और एशेज टेस्ट सीरीज हम सभी को मालूम है कि दो दो से सीरीज जो है वो बराबरी पर खत्म हुई, लेकिन Australia ने एशेज की चैंपियनशिप को रिटेन किया यहाँ पर। और टी ट्वेंटी स्क्वाड भी अभी साउथ अफ्रीका के खिलाफ होने वाली सीरीज के लिए अनाउंस कर दिया गया है। वहां मिशेल मार्श कप्तानी करते नजर आएंगे, जिन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप में भी Australia के लिए कप्तानी की है 2010 में और वहां Australia जीती भी थी वो टूर्नामेंट। उसके बाद डोमेस्टिक cricket में भी करते हैं कप्तानी और अब ये देखना होगा कि सीनियर टीम की कप्तानी किस तरह से करते हैं। लेकिन अभी के लिए यही सबसे बड़ी खबर है कि pat cummins को चोट लगी है कलाई में और वो साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में तो नहीं नजर आएंगे। हो सकता है भारत के खिलाफ जो odi सीरीज होने वाली है वहां पर भी pat cummins शिरकत करते हुए नजर ना आए, जो कि एक बड़ा झटका हो सकता है ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए। और वर्ल्ड कप में यही उम्मीद है कि चलिए अगर भारत के खिलाफ भी नहीं खेलते कोई बात नहीं, वर्ल्ड कप में वो अवेलेबल होने चाहिए Australia के लिए, क्योंकि Australia के कप्तान है वर्ल्ड कप के लिए। वो स्क्वाड आज ही अनाउंस हुई है Australia की वर्ल्ड कप के लिए और यहां पर मुझे लगता है कि बहुत जरूरी है pat cummins तब तक फिट हो जाए, क्योंकि उन्हें वर्ल्ड कप के स्क्वाड में कप्तान pat cummins ही है वहां पर। और मुझे लगता है यहाँ पर कि अगर वो भारतीय, भारत के खिलाफ जो odi सीरीज है उसमें नहीं भी खेलते हैं कोई बात नहीं, लेकिन वर्ल्ड कप तक पूरी तरह से फिट हो जाए। तो आपको क्या लगता है इस बारे में अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।